और अभी लोकसभा के अंदर चुनावा रहे हैं, 13 सीट पंजाब की है और एक सीट चंडीगड की है, मेरा दिल कहता है जिस तरह से अभी पंजाब के अंदर घर घर के अंदर खुशी चाही हुई है, किसी का बिजली का बिल बंद हो गया, किसी के बच्चे का एडमिशन हो गय कोई तीर थ्यात्रा में चला गया, किसी का बिना रिश्वत काम होने लग गया, सारे हर आदमी को फायदा हो रहा है पंजाब के अंदर, 13 की 13 सीट आप आम आदमी पार्टे को दीजेगा, हमारे हाथ मजबूत कीजेगा अकालियों की सरकार में बिना पैसे के नौकरी मिलती थी, कांग्रेस की सरकार में कभी बिना पैसे के बिना सिफारिश के नौकरी मिलती थी, अब सारी नौकरिया बिना सिफारिश के बिना पैसे के मिल रही है, मेरिट पे मिल रही है, अपने आप मिल रही है, जो लाहिक बिना सिफारिश के मिल रही है, सारे कच्चे करमचारियों को पक्का किया जा रहा है, पहले, दो साल पहले जब हम आया करते थे, पंजाब आते थे, जगे जगे जाते थे, चुनाव प्रचार में, जहां देखते थे, टंकी के ओपर करमचारी चड़े होते थे, आज सारे अपने दफ्तर के अंदर काम कर रहे हैं तंकी के ओपर टीचर चड़े होते थे आज टीचर स्कूल में पढ़ा रहे हैं फॉरन जा रहे हैं ट्रेनिंग करने के लिए टीचर वो टंकी पर नहीं चड़े वे टीचर फॉरन जा रहे हैं ट्रेनिंग करने के लिए दोस्तों हमने रंगला पंजाब का सपना देखा था आपने हम लोगों को वोट दिया था रंगला पंजाब बनाने के लिए दिल्ली का काम देखके आप लोगों ने पंजाब के अंदर वोट दिया था अब ये सारी पार्टी वाले बड़े दुखी हो गए हैं इनको लग रहा अब इनकी पर में से 62 सीट दी पंजाब में आपने 117 में से 92 सीट दी मेरा दिल कहता है अगली बार 117 में से 110 से जादा सीट आएंगे आम आदमी पार्टी और अभी लोगसभा के अंदर चुनाम आ रहे हैं मेरा दिल कहता है जिस तरह से अभी पंजाब के अंदर घर घर के अंदर खुशी छाई हुई है किसीका बिजली का बिल बंदो गया किसीके बच्चे का एडमिशन हो गया कोई तीर थयातरा में चला गया किसी का बिना रिश्वत काम होने लग गया सारे हर आदमी को फायदा हो रहा है पंजाब के अंदर 13 की 13 सीट आप आदमी पार्टे को दीजेगा हमारे हाथ मजबूत कीजेगा यह सारी पार्टे बहुत दुखी हैं यह सारी पार्टे अभी कठी हो गई हमारे खिलाफ और यह सारों एकठा होगे सारी केंदर सरकार के पास गई कुछ करो इनके काम रोको इनको काम करने से रोको इन्होंने इतना काम कर दिया तो हमारा तो बेड़ा घर को जाएगा यह सारी पार्टिया केंदर सरकार के पास गई और केंदर सरकार ने बड़ा गंदा काम किया उन्होंने पंज करना बंद कर दिया मान साब ने जगे जगे महला क्लिनिक खुलवा दिये कहते तुम पैसे रोको मैं और जनता के लिए सुविदा करूंगा और सुविदा करूंगा उन्होंने सडकों का पैसा रोक दिया मंडी के अंदर किसान आते हैं अपना माल बेचने के लिए साड़े पा और पतना साब श्रीपतना साब जाने वाली ट्रेन का भी इंजन रोक दिया उन्होंने ट्रेन देनी बंद कर दी पर सोचिठी आईए के अंदर सरकार की कि हम आपको मत्था टेकने के लिए ट्रेन नहीं देंगे मत्था टेकने जाने के लिए ट्रेन नहीं देंगा कल रात को मान साब मेरे से जिकर कर रहे थे, बहुत दुखी थे, कि हमारे लोगों को पंजाब के लोगों को किस तरह से केंदर सरकार दुखी कर रही है, बताइए कोई किसी, अगर आप किसी को मत्था टेकने में सहयोग करते हो, तो थोड़ा पुन्ने आपको भी लगता है, लेकिन अग आप किसी को मत्था टेकने से रोकते हो, तो फिर उपर वाला आपको माफ नहीं करता है, तो मान साब कह रहे थे, मैं कुछ दिन सोचता हूँ, इसका तरीका निकालेंगे, आपको नांडेर हजूर साब और श्री हजूर साब और श्री पतना साब तो लेके जाएंगे, इसका कुछ ना कुछ तो तरीका निकालेंगे, इनके मनसूबे पूरे नहीं होने देंगे, यह जितना मरजी काम रोक ले, दिल्ली में भी इन्होंने हमारे खूब काम रोकने की कोशिश की, कभी महला क्लिनिक रोके, कभी सड़के रोकी, कभी सीसी टीवी कैमरे, एक काम मैंने नह नुकने दिया, सारे काम दिल्ली में करें, इसी तरह से पंजाब का भी एक भी काम नुकरेगा, सारे काम होंगे, आपका जो सपना था रंगला पंजाब का, वो रंगला पंजाब हम सारे मिल के बनाएंगे, पंजाब के तीन करोड लोगों के साथ हम मिल के बनाएंगे.